नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Farming Knowledge पर। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही बेहतरीन आपके जानकारी के लिए उपयुक्त वीडियो लेकर के आए हैं, जिसका नाम है मल्टी लेयर फार्मिंग। दोस्तों, आपने मल्टी लेयर फार्मिंग का नाम अवश्य सुना होगा, नहीं तो पहली बार सुन रहे हैं तो वीडियो को तो पूरा देखिए, ध्यानपूर्वक सुनिए, बहुत फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। तो आज हम इस वीडियो के बारे में आपको बताएँगे कि मल्टी लेयर फार्मिंग क्या है, मल्टी लेयर मछली पालन में कौन-कौन सी मछलियों का हम पालन बड़े ही आराम से कर सकते हैं जिसका ग्रोथ बहुत अच्छा हो दोस्तों, और मल्टी लेयर फार्मिंग में खर्च कितना आता है, लागत कितना लगता है, ये सारी जानकारी हम आपको देने का प्रयास करेंगे। मल्टी लेयर फार्मिंग के फ़ायदे क्या-क्या सब हैं, क्या-क्या विशेषताएं हैं, इनके बारे में भी हम चर्चा आगे करेंगे दोस्तों। और एक लेयर के तालाब में जब हम मल्टी लेयर फार्मिंग करते हैं तो हम कौन-कौन सी मछलियों का कितना कितना सीड स्टॉक करें अपने तालाब में, सारी जानकारी हम, हम आपको दोस्तों देने का प्रयास करेंगे। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें, वीडियो बीच में स्किप नहीं करें, पूरा वीडियो देखें, तब जाकर के आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगा। जब आप वीडियो लास्ट तक देखते हैं तब आपको संपूर्ण जानकारी मिलता है दोस्तों। तो चलिए, अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आता है दोस्तों कि मल्टी लेयर फार्मिंग क्या है। तो दोस्तों हम मल्टी लेयर फार्मिंग के अंतर्गत हम अपने तालाब में, जैसा कि आपको जानकारी होगा, तालाब के सबसे ऊपरी लेयर, उसके बाद मध्य का लेयर यानी कि बीच का लेयर, उसके बाद सबसे निचली सतह, निचली लेयर में हम जब अलग-अलग तरह का तीन मछलियों का पालन करते हैं या पांच मछलियों का पालन करते हैं तो इस सिस्टम को ही मल्टी लेयर फार्मिंग की संज्ञा हम देते हैं दोस्तों। इस लेयर से फार्मिंग करने में बहुत फ़ायदे हैं किसान भाइयों। कम खर्च में एक मछलियों के भोजन में हम हमारा तीन तरह का मछली का प्रोडक्शन बहुत ही आराम से हमारे तालाब में हो जाता है दोस्तों। तो हम आशा करते हैं कि आप समझ रहे होंगे वीडियो। जब पानी के तीनों लेयर के लिए दोस्तों हम अलग-अलग तरह के मछलियों का सीड स्टॉक करते हैं अपने तालाब में, तो हम इसी को मल्टी लेयर फार्मिंग कहते हैं। अब बात आती है कि इस विधि से कैसे फार्मिंग किया जाता है। तो इस विधि से फार्मिंग करने का तरीका है दोस्तों, बेहतरीन तरीका है कि आप ऊपरी लेयर के लिए एक मछली का अलग से पालन करें, मध्य के लेयर के लिए आप दो मछली का पालन करें, दो अलग-अलग तरह का मछलियों का सीड स्टॉक करें, और निचली लेयर के लिए आप दो और मछलियों के पालन करें, सीड स्टॉक करें। हम ऊपर के लेयर के लिए सिर्फ एक ही मछली का पालन के लिए आपको बता रहे हैं। बहुत जगह वीडियो में आपको ऊपर के लेयर के लिए भी दो तरह के मछलियों को का नाम बताया गया होगा दोस्तों, लेकिन हम आपको सिर्फ ऊपरी लेयर के लिए एक मछली, कतला मछली के लिए ही आपको बता रहे हैं। उसमें कतला के साथ आप ऊपरी लेयर में आप विकेट या दूसरी मछलियों का पालन न करें। इस पर भी हम एक वीडियो पहले बना चुके हैं कि कतला के साथ जब कतला ऊपरी लेयर में रहता है तो उसके साथ आप विकेट या सिल्वर कार्प मछली का पालन नहीं करें, नहीं तो आपके विकेट का या कतला का ग्रोथ नहीं होगा, क्योंकि जो भोजन हमारी कतला मछली करती है वही मछली विकेट मछली या बी ग्रेड मछली कर लेती है, सिल्वर कार्प मछली कर लेती हैं, तो उस चक्कर में दोनों मछली में से किसी का विकास नहीं हो पाता है। तो हमको इस तरह का मछली डालना चाहिए जिसमें तीनों लेयर में अलग अलग भोजन हो मछलियों का, उस तरह का मछली का हम पालन करें तो ग्रोथ बहुत अच्छा तरह से होगा। अब दोस्तों बात आती है कि हम कौन कौन सी मछली का पालन करें मल्टी लेयर फार्मिंग के अंतर्गत दोस्तों। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तीन लेयर जैसा कि हम आपको बता दिए, किसी भी तालाब में आप तीन तरह का मछली तीनों लेयर के लिए पालन कर सकते हैं। तो सबसे ऊपरी लेयर के लिए आप सिर्फ कतला मछली का बीज डालें, उसमें बी ग्रेड, विकेट या दूसरी मछली का बीज न डालें। बीज के लिए दोस्तों आप रोहू का बीज डाल सकते हैं। नीचे के लिए आप मृगल, जिसको हम नैनी मछली कहते हैं, उसका बीज डाल सकते हैं दोस्तों। अब ऊपर के लिए आप सिर्फ कतला का डालें, दूसरा कोई नहीं डालें। रोहू के साथ आप बीच वाले लेयर के लिए आप के लिए और अच्छा होगा कि आप ग्रास कार्प का भी बीज उसमें डालें अपने तालाब में दोस्तों। और सबसे निचली सतह के लिए आप कॉमन कार्प का बीज डाल सकते हैं। एक बार फिर हम बताते हैं, ऊपरी सतह के लिए आप सिल्वर कार्प को नहीं डालें, सिर्फ कतला और सिर्फ कतला का ही बीज डालें। अब बात आती है दोस्तों कि खर्च कितना आता है हमको इस तरह के फार्मिंग में। बहुत कम खर्च में आपका पालन, तीनों मछलियाँ, तीनों के लिए जो भी मछली आप डालते हैं बहुत कम खर्च में आपका मछलियों का ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाता है दोस्तों। जैसे आप कतला के लिए प्लैंकटन का निर्माण अपने तालाब में करते हैं तो जो भी कतला मछली प्लैंकटन खाती है और उसी प्लैंकटन में से हल्का फुल्का आपका रोहू मछली खाती है, और जो कतला मछली बीट करती है यानी उसका जो बेस्ट मटेरियल होता है या जो पैखाना करती है कतला मछली, उसी को आपका रोहू मछली खाएगी। और उसके नीचे जो जाएगा, जब रोहू मछली बीट करेगी, पैखाना करेगी, उसको आपका नीचे तल में जब आप पालन करते हैं मृगल को यानी कि नैन को, तो उस पैखाना को आपका मृगल मछली खाएगी और वह बड़े ही आराम से ग्रोथ करेगी। तो हो गया, जब आप खर्च करते हैं सिर्फ प्लैंकटन निर्माण में अपने कतला के लिए, उसी से, उसी के भोजन से आपका तीनों मछलियों का भोजन बन जाता है दोस्तों। और तीनों मछलियां आपका या चार तरह का मछली डाले हैं या पांच तरह का मछली डाले हैं तो पांचों मछली का आपका ग्रोथ बहुत ही बेहतरीन ढंग से होता है इस विधि में, यानी कि मल्टी लेयर फार्मिंग में दोस्तों। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि फ़ायदे क्या हैं। तो तीन मछलियों का ग्रोथ एक साथ होता है, कम खर्च में एक ही मछली के भोजन में तीनों मछलियाँ का भोजन मिल जाता है या चारों पांचों मछलियों का भोजन मिल जाता है दोस्तों। तो यही इससे फ़ायदा है, हमको लागत एक के लिए लगाना पड़ता है और ग्रोथ तीनों तरह की मछलियों या पांच तरह का अगर आप डालते हैं एक लेयर के लिए दो दो तरह का, तो उन पांचों मछलियों के लिए ग्रोथ आपका बहुत अच्छा हो जाता है दोस्तों। यही फ़ायदे हैं आपका मल्टी लेयर फार्मिंग में। अब हम आपको बता देते हैं कि हम कितना कितना बीज डालें अपने तीनों लेयर के लिए हम कतला का बीज कितना डालें, हम रोहू का बीज कितना डालें बीच के लेयर के लिए, और उसमें ग्रास कार्प का बीज कितना डालें बीच के लेयर के लिए, नीचे वाले लेयर के लिए हम मृगल का यानी नैनी का बीज कितना डालें, उसके बाद कॉमन कार्प का बीज कितना डालें एक एकड़ तालाब में। तो हम आपको एक एकड़ तालाब के बारे में विस्तृत जानकारी देने जा रहे हैं कि कितना बीज हम डालेंगे। दोस्तों हम आपको बताते हैं कि आप अपने एक एकड़ के तालाब के में कतला का बीज 2000 पीस आप स्टॉक करें, रोहू का आप 1000 पीस बीच के लेयर के लिए स्टॉक करें, और बीच के लिए एक और मछली हम आपको बता देते हैं, आपको पता ही होगा, ग्रास कार्प अवश्य पालें अपने बीच के लेयर के लिए दोस्तों। उसके बाद नीचे के लेयर के लिए आपको 500 मृगल का बीज डालें और 500 कॉमन कार्प का बीज डालें दोस्तों। आप कहेंगे कि नीचे के लेयर के लिए मृगल का आप बहुत कम बता रहे हैं, कॉमन कार्प का बहुत कम बता रहे हैं, इसलिए हम दोस्तों कम बता रहे हैं कि मृगल का ग्रोथ बहुत कम होता है। उसके साथ आप कॉमन कार्प का बीज डालें 500, तो कॉमन कार्प का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है, तो वह ठीक रहेगा। और 500 ही हम बता रहे हैं कॉमन कार्प का, इसलिए कि आपको पता होगा या नहीं तो हम आपको बता देते हैं कि कॉमन कार्प मछली जो है आपके तालाब में अंडे देती है, जिससे बच्चे का निर्माण हो जाता है। तो अगर ज़्यादा संख्या में आप कॉमन कार्प का बीज अपने तालाब में डालेंगे तो फिर से आपके तालाब का एस्टीमेट ख़राब कर देगा दोस्तों। उसका जो भी बच्चा होगा उस बच्चे का ग्रोथ अच्छा नहीं होगा दोस्तों। तो इसलिए आप 500 बीज मृगल का डालें, 500 कॉमन कार्प का डालें, बहुत अच्छा ग्रोथ होगा आपको तीनों मछलियों का दोस्तों। अब हम दोस्तों थोड़ा सा तालाब के रख रखाव पर आपको ध्यान दे दिला देते हैं कि किस तरह से आप अपने तालाब में मछली स्टॉक करने से पहले किस तरह आपके तालाब को आप बनाएं। तो अप्रैल माह में आप ताल, अपने तालाब को अच्छी तरह से सुखा लें, तब तक सुखाते रहें जब तक कि गर्मी के कारण आपके तालाब में दरार नहीं पड़ जाए। जब आपके तालाब तालाब में दरार पड़ जाता है, खूब सूख जाता है, तो उसमें जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो मछली के लिए नुकसानदेह होते हैं, वह सारे कीड़े मकोड़े आपके तालाब से मर जाते हैं और बहुत अच्छे तरह से आपका तालाब सूख करके तैयार हो जाए। उसके बाद उसको जुतवाना चाहिए दोस्तों। उसके बाद आप उसमें चूने का छिड़काव अवश्य कर दें। चूना में कुछ लागत लगता है, सौ रुपये पैकेट के हिसाब से देता है मेरे यहाँ, आपके यहाँ भी लगभग इसी सौ एक सौ दस रुपये पैकेट के आसपास देता होगा, कहीं कहीं नब्बे रुपये पैकेट के आसपास भी देता है दोस्तों। तो यह चूना बहुत ही लाभदायक है दोस्तों आपके तालाब के लिए। इससे मछली का ग्रोथ भी होता है, प्लैंकटन का निर्माण होता है दोस्तों। और उसके बाद आप गोबर का छिड़काव अवश्य करें प्लैंकटन निर्माण के लिए। तो यह रामबाण है गोबर जो है आपका, गाय का गोबर, मुर्गी का गोबर, बैल का गोबर, किसी बकरी का गोबर, किसी तरह का गोबर आप तालाब में पानी डालने से पहले अवश्य डालें। उसके बाद आप पानी डाल करके आप सीड स्टॉकिंग करें। जितना हम सीड आपको बताए हैं जिस मछली के लिए, एक बार फिर हम आपको बता देते हैं, कतला मछली के 2000 सीड डालिए, और रोहू का 1000 डालें, ग्रास कार्प का 1000 डालें, मृगल का 500, कॉमन कार्प का 500 डालें दोस्तों। और समय समय पर इसमें सरसों की खली, राइस ब्रान वगैरह का छिड़काव करते रहें दोस्तों। आप देखेंगे कि बहुत अच्छी तरह से आपके मछलियों का ग्रोथ हो रहा है। यह मल्टी लेयर फार्मिंग के अंतर्गत यह फार्मिंग का जो सिस्टम है बहुत ही अच्छा सिस्टम है। सारे किसान भाई इस तरह का फार्मिंग करते हैं, आप भी करके देखिए, बहुत फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे दोस्तों। धन्यवाद।